हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और पढ़ाई भी कर रहे होंगे। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम बात कर रहे हैं आपके बीए सेकेंड ईयर राजनीतिक शास्त्र और सेमेस्टर फोर्थ, ठीक है। इसमें भी हम बात कर रहे हैं यूनिट सेकंड की, ठीक है, खंड सेकंड यानी पार्ट सेकंड में यूनिट सेकंड की बात कर रहे हैं। और इसमें हम सात प्रश्नों को देख चुके हैं। प्रश्न संख्या आठ आपका आपके सामने, ठीक है। आठवां प्रश्न आपसे क्या पूछ रहा है, हमें किस प्रकार लिखना होगा, ये सब चीज़ देखते चलते हैं। तो चलिए सबसे पहले प्रश्न की फीलिंग को समझेंगे, उसके बाद देख लेंगे किस प्रकार लिखना है। चलिए, तो प्रश्न आपसे कह रहा है कि लॉक का उदारवाद, ठीक है, लॉक का उदारवाद का जो सिद्धांत था उसका हमें वर्णन करना है। लॉक का उदारवाद क्या था उसके बारे में हमें बताना है, ठीक है। तो चलिए बताते हैं दोस्तों क्या था लॉक का उदारवाद। चलिए सबसे पहले क्या डालें, हेडिंग लॉक का उदारवाद। अब इसमें लिखना शुरू करेंगे प्राचीन काल से, ठीक है, प्राचीन काल से स्वतंत्रता को, प्राचीन काल से स्वतंत्रता यानी फ्रीडम को मानवीय जीवन का महानतम महानतम लक्ष्य समझा जाता है। इसे राजनीतिक विचार के केंद्र बिंदु, ठीक है, राजनीतिक विचार के केंद्र बिंदु यानी सेंट्रल पॉइंट का स्थान प्रदान करने का श्रेय उदारवादी दर्शन को प्राप्त है। किसे? उदारवादी दर्शन को प्राप्त होता है। अब स्वतंत्रता की समस्या, ठीक है, स्वतंत्रता की समस्या और मानव मात्र के लिए इसकी प्राप्ति, ठीक है, किसकी? स्वतंत्रता की समस्या और मानव मात्र के लिए इसकी प्राप्ति के उपायों पर, ठीक है, इसकी प्राप्ति के उपायों पर जितना ध्यान उदारवाद ने केंद्रित किया यानी फोकस किया है, ठीक है, संभवतः संभवतया उतना किसी भी अन्य विचारधारा ने नहीं किया, ठीक है। अब जॉन लॉक, ठीक है, जॉन लॉक उदारवाद के समर्थकों में निसंदेह निसंदेह सबसे महत्वपूर्ण है। लॉक को उदारवाद की आत्मा कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि क्यों कहा जाता है? क्योंकि उसने अपने दर्शन में, ठीक है, उसने अपने दर्शन में स्वतंत्रता को, ठीक है, फ्रीडम को शासन के सर्वोच्च लक्ष्य, ठीक है, स्वतंत्रता को क्या कहा उसने? शासन के सर्वोच्च लक्ष्य यानी एम का स्थान प्रदान किया है, ठीक है। चलिए आगे बात करें तो लॉक उदारवाद की, ठीक है, लॉक जो है उदारवाद की नवीन धारा का प्रतिनिधित्व करता है और शासन को, ठीक है, शासन को स्वतंत्रता की प्राप्ति का एक अत्यंत महत्वपूर्ण और आवश्यक साधन मानता है। वह शासन को व्यक्ति स्वतंत्र है, ठीक है, व्यक्ति शासन को जो है व्यक्ति स्वातंत्र्य व्यक्ति स्वातंत्र्य की प्राप्ति का एक आवश्यक साधन मानते हुए भी यह कभी नहीं भूला है कि शासकीय शक्ति की मर्यादाएं निर्धारित की जानी चाहिए, ठीक है, जिससे क्या होगा, जिससे इस शक्ति का, ठीक है, जिससे इस शक्ति का प्रयोग मानवीय स्वतंत्रता, ठीक है, मानवीय स्वतंत्रता के विरुद्ध ना हो सके।
उसके द्वारा सामाजिक समझौता, ठीक है, सामाजिक समझौता सिद्धांत की महत्वपूर्ण व्यू यानी कि की महत्वपूर्ण व्यूह रचना मानवीय स्वतंत्रता के लक्ष्य को दृष्टि में रखकर की गई है, ठीक है। लॉक की धारणा है, क्या धारणा है कि प्राकृतिक अवस्था में मनुष्यों को, ठीक है, प्राकृतिक अवस्था में मनुष्यों को कुछ प्राकृतिक अधिकार प्राप्त थे और राजनीतिक समाज की, ठीक है, किसकी, राजनीतिक समाज की, राजनीतिक समाज की, राजनीतिक समाज की स्थापना के बाद भी उनके ये अधिकार पूर्णतया सुरक्षित रहे, ठीक है, ये अधिकार जो क्या है पूर्णतया सुरक्षित रहे, सेफ रहे। अब डनिंग के शब्दों में बात करें, ठीक है, डनिंग राजनीतिक शास्त्री थे, इनके शब्दों में इनने क्या कहा था कि व्यक्ति के प्राकृतिक अधिकार, व्यक्ति व्यक्ति के जो प्राकृतिक यानी नेचुरल अधिकार थे वो संप्रभु समाज के अधिकारों को ठीक वैसे ही सीमित यानी फिक्स करते हैं जिस प्रकार जिस प्रकार प्राकृतिक अवस्था में प्राकृतिक अधिकार अन्य व्यक्तियों के प्राकृतिक अधिकारों को सीमित करते थे, ठीक है। अब आगे बात करें तो शक्ति का दुरुपयोग, ठीक है, पावर का दुरुपयोग ना करें, इसीलिए लॉक ने शक्ति विभाजन की, ठीक है, शक्ति विभाजन की सिद्धांत भी स्थिर कर दिए, ठीक है। वह वह विधायिका यानी एग्जीक्यूटिव, ठीक है, वह विधायिका लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव, एग्जीक्यूटिव, ठीक है, विधायिका और कार्यपालिका विभाग को बिल्कुल अलग अलग रखा, ठीक है, अलग अलग रखना चाहता था। क्यों? क्योंकि लॉक का विचार था कि दोनों शक्तियों के एक ही स्थान पर या केंद्रित होने, ठीक है, सेंट्रल फोकस होने से स्वतंत्रता को खतरा उत्पन्न हो सकता है। लॉक की राजनीतिक उदारवाद की बहुत बड़ी then धार्मिक सहिष्णुता, धार्मिक सहिष्णुता का सिद्धांत है, ठीक है। उसका विचार है, क्या विचार है कि कि व्यक्ति को, ठीक है, उसका विचार है कि व्यक्ति को अपनी आत्मा के अनुसार कार्य करने की पूरी स्वतंत्रता दी जानी चाहिए। उसका कहना है, क्या कहना है कि एक ही राज्य में सबको इस बात की छूट होनी चाहिए। किस बात की छूट होनी चाहिए? कि व्यक्ति जो धर्म चाहे, यानी व्यक्ति जो चाहे, जो धर्म चाहे माने और चाहे जिस धर्म संप्रदाय का सदस्य रहे, ठीक है, जिस संप्रदाय का चाहे सदस्य रह सकता है और जिस धर्म को चाहे मान सकता है, ठीक है। वस्तुतः वस्तुतः हॉब्स व्यक्तियों की, ठीक है, हॉब्स व्यक्तियों की स्वतंत्रता की रक्षा के प्रति इतना अधिक जागरूक है कि उसके द्वारा, ठीक है, कि उसके द्वारा व्यक्तियों को कुशासन के विरुद्ध, ठीक है, कुशासन के विरुद्ध विद्रोह का स्पष्ट अधिकार प्रदान कर दिया गया है। मानवीय स्वतंत्रता, ठीक है, मानवीय स्वतंत्रता के रक्षक को उदारवाद की आत्मा का नाम देना ठीक है, ठीक है। अगली बात करें तो एवस्टीन के भावों में यानी कि शब्दों में, यहाँ पर ये गलत है, ठीक है, एवस्टीन, ठीक है, किसके, एवस्टीन के शब्दों में बात करें इन्होंने क्या कहा था, तो उन्होंने उदारवाद की आत्मा, ठीक है, उदारवाद की आत्मा सर्वाधिक श्रेष्ठ रूप से, ठीक है, सर्वाधिक श्रेष्ठ रूप में जॉन लॉक में प्रतिबिंबित हुई है, ठीक है, किसमें हुई है, जॉन लॉक में प्रतिबिंबित हुई है, किसके, एवस्टीन के शब्दों में। चलिए तो ये दोस्तों ये जो प्रश्न आपका यहाँ पर क्या हो रहा है, समाप्त हो रहा है, ठीक है, ये प्रश्न जो है आपका यहाँ समाप्त हो रहा है। अब जैसा कि आपको पता है प्रश्न समाप्त हो गया है, तो आपको क्या करना होगा, जिस स्पीड में आपको अच्छा लगे यानी जो स्पीड आपके लिए सफिशिएंट हो उस स्पीड में लगाकर वीडियो को तुरंत अभी जस्ट अभी रिवाइज कीजिए, बाद के लिए नहीं छोड़ना है, ठीक है, कि बाद में कर लेंगे ऐसा नहीं है। अभी आपको क्या करना है, अभी तुरंत इसे रिवाइज कर देना है, जिससे आपको क्या होगा, आपने अभी जितना समझा है जो पढ़ा है वो आपके माइंड में सेट हो जाएगा। और इसका आपको सबसे बड़ा बेनिफिट आपको एग्जाम में जब आप लिखने बैठेंगे तब आपको इसका बेनिफिट दिखाई देगा, ठीक है। और बच्चे जब जिस टाइम इधर उधर ताक झांक कर रहे होंगे उस टाइम आप नीचे सिर करके फटाफट लाइन वाइज लाइन डिट्टो एकदम लिख रहे होंगे, ठीक है दोस्तों। चलिए तो उम्मीद है दोस्तों आपने क्लास को एंजॉय किया होगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हम मिलेंगे नेक्स्ट प्रश्न के साथ नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। Thank you for watching, मिलते हैं अगली वीडियो में।